हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब? बढ़िया हैं। तो सभी को हैप्पी वाला गुड इवनिंग, गुड इवनिंग बेटा। अ, अभी तो शुभ रात्रि नहीं हुई है सभी को, अभी संध्या काल चल रहा है, अभी सो जाएंगे हम कुछ टाइम में पढ़ाने के बाद। तो चलते हैं, सब बच्चे आ जाओ, सभी बच्चों का मोस्ट वेलकम है आप लोगों का आज के इस क्लास में। हम देने जा रहे हैं आपको यहाँ पे, आज हम देखेंगे यहाँ पे POLYMORPHISM के बारे में कि आखिरकार जो बहुरूपता होता है हमारे COELENTERATA के अंदर, यानी निडेरिया इसको बोलते हैं, तो निडेरिया के अंदर जो हमारे पास बहुरूपता होता है वो क्या होता है, POLYMORPHISM क्या होती है, इनके बारे में आज के सेशंस में हम देखेंगे। तो सभी बच्चे का मोस्ट वेलकम है आपके अपने प्यारे चैनल VNR Classes में। मैं प्रहलाद फिर से हाजिर हूं लेके आपके लिए नया क्लास। तो आज देखते हैं क्लास नंबर 25 हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। तो चलते हैं, Classes शुरू करते हैं। नोटिफिकेशन सबको पहुंच गई होगी, सब लोग धीरे धीरे आते होंगे तो आने में टाइम लगेगा, कोई नहीं बच्चा पार्टी, चलो स्टार्ट कर रहे हैं। आयुषी, ओके, राहुल, सब लोग आ गए हैं। स्क्रीन थोड़ी छोटी है, यहाँ पे भी है लगी है, कोई नहीं, आप आ, कमेंट करते रहिएगा। फिर हम लोग चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। आज के इस सेशंस को थोड़ा पूरा करेंगे और देखेंगे कि कितना इंपॉर्टेंट हमारे लिए है और कितना नहीं है, ठीक है। रात तो हो जाता है, आप आराम से खा के पी के एकदम आराम से बैठा करो, बस सोना बाकी रहे, ठीक है। क्या करना पड़ेगा बेटा, केवल सोना बाकी रहे और बाकी काम आप एकदम टाटा बाय बाय, एकदम बिस्तर में एकदम सो के आराम से देखो, ठंडी आ रहा है वैसे पढ़ने मजा आएगा, ठीक। चलते हैं बेटा, हम लोग चलते हैं, यानी भाई बहन जो भी हैं वो लोग हम देखते हैं यहाँ पे क्या हम लोग POLYMORPHISM के बारे में बात करेंगे। मार्फिज्म का मतलब होता है रूपता और हम पॉली का मतलब बहुरूपता के बारे में बात करेंगे। किसके, जो हमारा COELENTERATA होता है, क्या होता है, जो COELENTERATA के एनिमल्स होते हैं उनमें बहुरूपता कैसे होती है उनके बारे में बातचीत करना है, ठीक। Classes स्टार्ट करते हैं। ये हमारा क्लास नंबर 24, 5 होने वाला है। इसके पहले के सारे क्लास एप्लीकेशंस पे सीरियल वाइज उनके नोट्स के साथ लगा दिए गए हैं, तो सारे बच्चे एप्लीकेशन पे विजिट करके नोट्स को ले सकते हैं। अभी जो बच्चे हमारे एप्लीकेशंस के अंदर इनरोल नहीं किए हैं वो बच्चे एप्लीकेशंस के अंदर इनरोल करके भी Classes का लुत्फ उठा सकते हैं। जितने भी पीडीएफ है वो आपको वहां पे मिल जाएंगे। कुछ लोगों का सिलेबस डिफरेंट है, कोशिश किया जा रहा है कि उनके सिलेबस को भी हम लोग पूरा करा दें, ठीक है। अब स्टार्ट होती है बेटा यहां से हमारे पास POLYMORPHISM। सब बच्चे आ गए, Classes स्टार्ट किया जाए। एक बार जितने लोग आए हैं एक बार आप कमेंट करके बताएं, ऑडियो वीडियो क्लियर है सब चेका चेक बेटा, Classes स्टार्ट करें, ठीक। सभी लोग आ गए, कहाँ गए सब लोग?
हाल चाल देते रहो बेटा। ओके हेमू, ओके ओके, देखो चलते हैं, देखो यहाँ पे याद करते हैं POLYMORPHISM के बारे में, ठीक है। हेड डाल लेना आप, बहुरूपता या POLYMORPHISM। नंबर फर्स्ट पॉइंट को डिटेल करेंगे, ठीक, क्या करेंगे, नंबर फर्स्ट पॉइंट को करेंगे। कहता है व्हेन ए सिंगल ऑर्गेनिज्म, क्या सिंगल ऑर्गेनिज्म और species as represented by more than one kind of individual which यहाँ पे differ in form and functions, ठीक, इट इज सेड, ठीक, टू बी POLYMORPHISM एंड, ठीक, यहाँ पे आ, क्या करा है फिनोमिनन, ठीक, स्ट्रेन POLYMORPHISM, ठीक। अच्छा, बड़ा अच्छा लाइन कहता है, इनके बारे में क्या देखना है, ये कह क्या रहा है, यदि हम पढ़ना छोड़ के इनके ऊपर बात करें तो कहता क्या है कि जो हमारे सिंगल ऑर्गेनिज्म होते हैं या फिर जो स्पीसीज होते हैं वो क्या करते हैं बेटा, रिप्रेजेंट करते हैं, क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं क्या, एक से अधिक प्रकार, यानी कोई भी ऑर्गेनिज्म है, क्या है ये हमारे पास कोई ऑर्गेनिज्म है, क्या है ये, कोई हमारे पास एक छोटा सा बच्चा है एग्जाम्पल के बेसिस पे, यदि ये बच्चा आगे चल के क्या करे, दो डिफरेंट डिफरेंट, क्या दो या दो से अधिक, कह सकते हो कि दो या दो से अधिक जब अपने इंडिविजुअली कैरेक्टर्स को रिप्रेजेंट करना चालू कर दे, ध्यान समझना ये चीज, क्या करना, ये चीज आप सही तरीके से, सर सब्सक्रिप्शन बढ़ा दीजिए, ओके, देखो ध्यान देना क्या बेटा, यहाँ पे कहता क्या है, कहता है कि यहाँ पे सिंगल ऑर्गेनिज्म और स्पीसीज रिप्रेजेंटेड, यानी जितने भी सिंगल ऑर्गेनिज्म होते हैं या हमारे जो एक सिंगल ऑर्गेनिज्म या एक सिंगल स्पीसीज होता है, ठीक, वो क्या करता है बेटा, रिप्रेजेंट करता है क्या, एक से अधिक इंडिविजुअलिटी रिप्रेजेंट करता है, इंडिविजुअल कैरेक्टर रिप्रेजेंट करता है, वो भी किसके फॉर्म बेटा, वो भी अपने बॉडी सरफेस के बेसिस पे और कार्य के बेसिस पे। तो ऐसे भी कह सकते हो कि एक ऐसा कोई जीव या एक ऐसा कोई ऑर्गेनिज्म जब अपने जैसे एक या एक से अधिक संरचनाओं को, क्या एक से अधिक संरचनाओं को रिप्रेजेंट करने लगे, तो हम उन्हें क्या बोलते हैं, उस एक्टिविटी को पॉलीमॉर्फिक एक्टिविटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा, पॉलीमॉर्फिक एक्टिविटी, या फिर यहाँ पे हमारे पास क्या हुआ, फिनोमिनन कंडीशंस बोलते हैं। और इस पूरे टर्मिनोलॉजी को हम लोग क्या बोलते हैं, POLYMORPHISM बोलते हैं। पॉली का मतलब होता है मेनी और मार्फिज्म का मतलब होता है, मार्फी का मतलब होता है फॉर्म, यानी एक ही जीव जब अलग-अलग टाइप के, ध्यान देना, जब एक ही जीव अलग-अलग टाइप के अपने फिजियोलॉजिकल कैरेक्टर्स को रिप्रेजेंट करे और उनका दोनों का फंक्शन अलग-अलग हो, तो हम इन्हें क्या बोलते हैं, तब हम इन्हें बोल देंगे सिंपल तरीके से नाम, भैया ये क्या है, ये POLYMORPHISM है। क्या है, POLYMORPHISM। तो आपको एकदम डाटाबेस क्लियर होना चाहिए, आपको ये पूरा डिफिनीशन हमारे पास हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ये पूरा डिफिनीशन हो जाएगा। तो आप एक लाइन फिर से सुन लीजिएगा, जब हमारा कोई इंडिविजुअली पर्सन या इंडिविजुअली ऑर्गेनिज्म एक से अधिक क्या करे बेटा, ऐसे ध्यान दे दो, ऐसे कर सकते हो, क्या करे, एक से अधिक क्या करने लगे, ठीक, ध्यान समझना, ये क्या कर रहा है बेटा, देखो एक ऑर्गेनिज्म था, एक ऑर्गेनिज्म दो तरह के, यानी एक ये पहला हो गया, ये दूसरा हो गया, दो रिप्रेजेंट कैरेक्टर रिप्रेजेंट करने लगे, सॉरी दो कैरेक्टर रिप्रेजेंट करने लगे और दोनों के स्ट्रक्चर सेम हो, तो हम उन्हें क्या बोलते हैं, POLYMORPHISM बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा, POLYMORPHISM बोलते हैं, ठीक है। फाइनल ईयर की क्लास अभी नहीं लग रही है नेहा, ठीक है, सॉरी निशा, फाइनल ईयर की क्लास अभी नहीं लग रही है, हम लोग फर्स्ट ईयर में ही परेशान हो गए इस बार, सिलेबस इतना चेंज हुआ ना कि परेशान करके रख दिया। तो आप एक कहानी समझिएगा, ठीक है, कि POLYMORPHISM क्या है। POLYMORPHISM एक प्रक्रम, एक प्रक्रिया होती है, इस प्रक्रिया के अंदर एक कह सकते हो प्रोसेस होती है, इस प्रोसेस के अंदर एक सिंगल ऑर्गेनिज्म एक या एक से अधिक, ठीक, मेटा कह सकते हो क्या यहाँ पे मार्फोलॉजी रिप्रेजेंट करता है, और उन दोनों मार्फोलॉजी के जो फंक्शंस होते हैं वो दोनों कैसे होता है बेटा, डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, ठीक। आगे कहता है अगला, कहता है कि फाइलम COELENTERATA, ठीक, as notable for for it polymorphism will the class Hydrozoa, ठीक, provide some of the best example of polymorphism in the animal kingdom. यानी बढ़िया वाला बात यहाँ पे कह रहा है, आप इसको नोट करके अच्छे तरीके से घर ले जाइएगा। क्या करेगा बेटा, कहता है कि जो आ, हमारा फाइलम COELENTERATA है, क्या है, फाइलम COELENTERATA है, फाइलम COELENTERATA के अंदर जो POLYMORPHISM की एक्टिविटी होती है उसको अच्छे तरीके से नोट किया जाता है। खासकर हम बात करेंगे जो हमारा क्लास हाइड्रोजोआ होता है, हाइड्रोजोआ में सबसे ज्यादा अच्छा क्या आ, हमारे पास हाइड्रोजोआ में सबसे अच्छा यहाँ पे क्या होता है कि POLYMORPHISM की एक्टिविटी देखने के लिए मिल जाएगा। ये चीज आप ध्यान दीजिएगा। तो क्या करेंगे बेटा कि जो हमारा COELENTERATA होगा, COELENTERATA के, के अंदर POLYMORPHISM काफी अच्छा मिलता है, खासकर किसमें, जो हमारे पास हाइड्रोजोआ होता है उनके टेंडेंसी पे। अब बात करता है कि यहाँ पे कहता है कि प्रोवाइड, यानी बढ़िया वाला एग्जांपल सेट आउट होता है किसके, POLYMORPHISM का पूरे एनिमल किंगडम में। तो आपसे कभी भी मल्टीपल चॉइस, ध्यान से ना मेरी बात, कभी भी आपसे मल्टीपल चॉइस के बारे में बातचीत करे तो आपको एक लाइन ध्यान से यहां सुनना, ठीक है। ये आपके यूपीएससी के लिए भी काम देगा, यूपीएससी ऑप्शनल के लिए भी, और M.Sc के लिए भी, और आगे सीएसआर नेट की तैयारी करोगे वहां भी, और टीजीटी पीजीटी दोगे वहां भी ये पूरा टॉपिक काम करेगा अच्छा वाला। ये यदि आपको POLYMORPHISM के बारे में बात करता है तो आपको एक लाइन ये वाली नोटेड करनी होगी। क्या करनी होगी बेटा कि जो हमारा COELENTERATA का फाइलम होता है वो सबसे अच्छा क्या दिखाता है, POLYMORPHISM दिखाता है, खासकर कौन सा, हाइड्रोजोआ क्लास। क्या, हाइड्रोजोआ जो हमारा क्लास होता है वो सबसे अच्छा। ये नोट करके कॉपी में अलग से लिख लेना। पूरे एनिमल किंगडम की बात कर रहा हूं, क्या कर रहा हूं, पूरे एनिमल किंगडम में सबसे अच्छा POLYMORPHISM शो करता है, रिप्रेजेंट करता है कहां, COELENTERATA के अंदर, वो भी COELENTERATA किस, यहाँ पे हाइड्रोजोआ के अंदर। यदि आपसे फाइलम पूछा जाता है, ध्यान देना, क्या यदि आपसे फाइलम पूछा जाता है तो आप फाइलम सिलेंट्रेटा बताएंगे। कैसे पूछेगा क्वेश्चन कि बताओ भैया, क्या बताओ, ये बताओ कि जो POLYMORPHISM होती है वो सबसे बेस्ट किस किस फाइलम में रिप्रेजेंट हो पाती है, तो आप क्या सॉरी आप क्या बताओगे, COELENTERATA के बारे में बताओगे। और ये पूछा जा सकता है आपसे कि बताओ कि POLYMORPHISM सबसे अच्छा किस क्लास में मिलता है, तो आपको याद होना चाहिए किसके बारे में बेटा, हाइड्रोजोआ के बारे में। क्या बेटा, हाइड्रोजोआ के बारे में। तो कहानी स्पष्ट है, ये बातें आपको क्लियर हो गई होंगी ना, ठीक। ये पॉइंट्स आप सही तरीके से नोट कर लीजिएगा, आपके लिए काफी अच्छा है। देखो टॉपिक को हम लोग भी ढूंढते हैं, ढूंढने के बाद टाइपिंग जब करते हैं ना तो ये ध्यान देते हैं कि बच्चों को क्या बेनिफिट देगा और कैसे देगा, ठीक है। तो क्लियर हो जाएगा ये पॉइंट्स, ठीक है। अब आगे बात करते हैं बेटा, कहता है कि टू बेसिक फॉर्म, यानी जो POLYMORPHISM होते हैं, खासकर COELENTERATA में जो हमारा POLYMORPHISM होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, कौन-कौन होते हैं इनके बारे में बातचीत किया जाएगा अभी। कहता क्या है, कहता है कि the colonial hydrozoa have two basic of main morphological type of individual, ठीक, पर्सन, या यहाँ पे पर्सन की बात करता है या फिर यहाँ पे जॉइंट्स की बात करता है, called polyp and the medusa. यानी सबसे सिंपल तरीके से बात करें हम लोग तो ये कह सकते हैं कि जो हमारा COELENTERATA के, अ, फाइलम होते हैं, COELENTERATA के फाइलम में दो हमारा बेसिक फॉर्म मिलता है, बॉडी के दो मॉर्फोलॉजिकल स्ट्रक्चर्स मिलते हैं, ठीक, किसमें बेटा, हाइड्रोजोआ, कॉलोनियल हाइड्रोजोआ, ये नाम रखना, कौन से बेटा, कॉलोनियल हाइड्रोजोआ होते हैं। कॉलोनियल हाइड्रोजोआ दो बेसिक कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करते हैं, क्या करते हैं, दो बेसिक कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करते हैं, किसके, मॉर्फोलॉजिकली कैरेक्टर में, किसके, मॉर्फोलॉजिकली कैरेक्टर में, वो भी इंडिविजुअलिटी के साथ, यानी दोनों मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर एक दूसरे से कैसे अलग-अलग होते हैं, ये चीज आप ध्यान रखिएगा। बी टू बोलो बेटा, अच्छा बीनू है, बीनू क्या कह रहे हैं, गोपाल कुमार, क्या कैसे हो सर, हम बढ़िया है बेटा, आप कैसे हो? हाँ बोलो बीनू, अरे बोलोगी बहन क्या हुआ, सुनिए सर, सुनिए सर, बोलो क्या हुआ, दिखाई दे रहा है, चलो ठीक है, आप बोलते रहना सर। सर नेट की तैयारी के लिए कोई बुक बता दीजिए, मिल जाएगा बेटा, कई तो है मेरे पास, मैं बता दूंगा, ठीक है, आप मैसेज कर देना, मिल जा-, वहां पे लिस्ट आपको दे देंगे, ठीक। पहले तो बेसिक तैयार कर लो, फिर आपको नेट की तैयारी की सारी, अ, प्रिपरेशन आपको बता दिया जाएगा। ये याद हो जाएगा ना बेटा कि हमारे पास जो कॉलोनियल हाइड्रोजोआ होते हैं, कॉलोनियल हाइड्रोजोआ के दो बेसिक पार्ट होते हैं और दोनों अलग-अलग इंडिविजुअल, क्या इंडिविजुअल उनके मॉर्फोलॉजिकल टाइप्स होते हैं, ठीक। इनमें इनको हम लोग क्या बोलते हैं, ज्वाइट्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा, ज्वाइट बोलते हैं। ध्यान देना, जैसे क्या होगा कि एक कोई स्ट्रक्चर्स दो स्ट्रक्चर्स को बनाएगा और ये दोनों स्ट्रक्चर्स इनसे अलग होंगे, तो हम इन्हें क्या बोलते हैं, हम इन्हें स्पेशली यहाँ पे क्या बोल देंगे बेटा, हम इन्हें ज्वाइट्स बोल देंगे। क्या बोलेंगे, हम इन्हें ज्वाइट्स का नाम देंगे, ठीक है। नहीं समझ में आया, ऐसे लिख लो। ये दोनों स्ट्रक्चर्स अलग अलग होंगे तो हम इन्हें क्या बोलेंगे, हम इन्हें सिंपल फॉर्म में नाम दे देंगे क्या, ये हमारे ज्वाइट्स हैं। क्या हैं, ज्वाइट्स हैं। अब आगे चल के कहता है कॉल द पॉलिप, यानी एक को हम लोग क्या बोलेंगे, एक को हम लोग पॉलिप बोलेंगे, आगे पढ़ना है। और दूसरे टाइप को हम लोग क्या बोल देंगे, दूसरे टाइप को हम लोग बोल देंगे मेड्यूसा। क्या बोल देंगे बेटा, मेड्यूसा बोल देंगे। तो क्लियर हो जाएगा आपका कि जितने भी कॉलोनियल हाइड्रोजोआ होंगे, ठीक, क्या है बेटा, ये हमारे पास है हमारे हाइड्रोजोआ। कॉलोनियल हाइड्रोजोआ क्या करते हैं, दो बेसिक कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक। इन बेसिक कैरेक्टर्स मार्फोलॉजिकल में और फंक्शंस में दोनों डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। क्या होते हैं, दोनों डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। और इन स्ट्रक्चर्स को सॉरी इन स्ट्रक्चर्स को हम लोग क्या बोलते हैं, ज्वाइट्स बोलते हैं। और इनमें जो पहला स्ट्रक्चर्स होता है उसे हम लोग पॉलीफॉर्म कहते हैं और जो दूसरा स्ट्रक्चर्स होता है उसे हम लोग मेड्यूसा फॉर्म बोलते हैं। ये बातें आपको क्लियर हो गई होंगी। अब बात करते हैं आगे, कहते हैं कि यहाँ पे फंडामेंटली सिमिलर, यानी कैसे होते हैं बेटा, ये दोनों जो स्ट्रक्चर्स होते हैं वो फंडामेंटल जो इनके बॉडी का बेस ऑर्गेनाइजेशन होता है, क्या इनके बॉडी का बेस ऑर्गेनाइजेशन होता है वो काफी ज्यादा कैसे होता है, इजी होता है। कैसे होता है, इजी होता है। जया मैं आपको बता दूंगा, Beenu M S C class only evening में चलती है, नहीं सुबह भी चलती है, सुबह भी क्लास चलती है बेटा, सुबह लगती है आ, सात बजे, सात बजे फिजियोलॉजी चल रही है, वो चीज याद है, ठीक है। सर जी आपका क्या बोल रहे हैं बेटा, दिख नहीं रहा थोड़ा सा मेरे को। अच्छा एक मिनट बेटा, एक मिनट, ठीक, हाँ कांटेक्ट नंबर चाहिए, कांटेक्ट नंबर चाहिए बेटा तो लिख लो, आपको कांटेक्ट नंबर मिल जाएगा, ठीक। सर बीएससी क्लास कब चलती है? बीएससी क्लास बेटा चल चुकी है, ठीक है। आगे बात करते हैं, कांटेक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में बेटा आप ले सकते हो, ठीक है, M.Sc के लिए। हाँ कांटेक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में लिख सकते हो, या फिर ख्याति और बाकी बच्चे देख रहे हो बेटा तो इसको बच्ची को मैसेज कर देना, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में नंबर है, और देखो यहाँ पे चल भी रहा है, ठीक। यहाँ वीडियो में नीचे देखो, यहाँ पे वीडियो के इस नीचे देखो, यहाँ पे नंबर चल रहे हैं, ठीक।
आप देख पा रहे हो यहाँ पे एक छोटा सा रील चल रहा होगा, इस रील में चल रहे होंगे ना नंबर, आप वहां से ले सकते हो। आगे बढ़ते हैं, कहते हैं क्या है बेटा कि जो हमारे पालिप और मेड्यूसा होते हैं, क्या होते हैं, पालिप और मेड्यूसा होते हैं, दोनों के फंडामेंटली स्ट्रक्चर्स कैसे होते हैं, सिमिलर होते हैं। यानी कह सकते हैं उनकी जो जर्म लेयर होती है, क्या उनकी जो जर्म लेयर होती है वो कैसी होती है, एक दूसरे के बराबर होती है। यानी जितने मीसोडर्म सॉरी एक्टोडर्म और इंडोडर्म से वो भी बने होते हैं और एक्टोडर्म और इंडोडर्म से ये भी बने होते हैं। जो सिमिलर कंडीशन उनमें भी होता है और सिमिलर कंडीशन इनमें भी मिलता है। ये चीज आप ध्यान दीजिएगा, ठीक। कहते हैं कि और होमोलॉगस एंड कैन बी, ठीक, यहाँ पे अच्छा अच्छा मतलब उनके बॉडी का बनावट जो होता है वो सेम होता है, लेकिन कैसा उनके बॉडी का जो यूनिट होती है वो सेम होती है, लेकिन जो उनके स्ट्रक्चर्स होते हैं, जो स्ट्रक्चर्स के डिटेल होते हैं वो कैसे होते हैं बेटा, डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। ध्यान देना, उनके बॉडी के जो बनावट होते हैं, ठीक, ऑर्गेनाइजेशन जो बेस होता है वो कैसा होता है, सेम होता है, ठीक, क्या होता है, सेम होता है, लेकिन उनके बॉडी के जो स्ट्रक्चर्स होती है वो कैसी होती है, अलग अलग होती है, और दोनों के फंक्शंस भी क्या होते हैं, अलग अलग होते हैं। क्या होते हैं, दोनों के फंक्शंस भी अलग अलग होते हैं, इसीलिए हम इन्हें क्या बोलते हैं, होमोलॉगस बोलते हैं, ठीक। कैसे, होमोलॉगस। होमोलॉगस का मतलब क्या होता है, जब उनकी फिजिकली बॉडी, कैसी, उनकी जो फिजिकली बॉडी है वो एक जैसी होगी तो हम उन्हें होमोलॉगस बोलते हैं, ठीक है। अब वहां पे क्या कह रहा है, लेकिन इनके जो स्ट्रक्चरल यूनिट होगी, स्ट्रक्चरल होगी, अलग अलग टाइम पे जो स्ट्रक्चर्स बनेंगे वो दोनों अलग अलग बनेंगे, ठीक है। मतलब बॉडी का बेस ऑर्गेनाइजेशन अलग है, क्या बॉडी का बेस ऑर्गेनाइजेशन अलग है, लेकिन उनके बॉडी का स्ट्रक्चर्स क्या है, अलग अलग है, ठीक है। ये चीज आप ध्यान रखिएगा। ये बीएससी क्लास है नहीं बेटा, ये M.Sc की क्लास है, ठीक है। बीएससी क्लास चल चुकी सात बजे, ठीक, वहां पे आप जुड़ जाएगा। तो आ, सारे बच्चे इसको स्क्रीनशॉट कर लेंगे, जिस बच्चों को नोट्स नहीं मिल पाता वो स्क्रीनशॉट कर ले, ठीक। चलते हैं आगे। चांदनी, अभी से बेटा कहाँ थे इतने दिन, इतने देर से कहाँ थे? चलो एप्लीकेशन पे वीडियो मिल जाएगा तो आप देख ही लोगे। ओके सॉरी सर, नहीं बेटा सॉरी नहीं, बाद में वीडियो तुमको मिलेगा ही, तुम देख ही लोगे तो कोई दिक्कत है नहीं, ठीक। कोई क्वेश्चन किसी को हो तो पूछ सकता है। आगे बात करते हैं, बात करते हैं पॉलिप एंड मेड्यूसा के बारे में। किसके बारे में बेटा हम बात करेंगे? पॉलिप एंड मेड्यूसा के बारे में। आखिरकार पॉलिप क्या होता है और मेड्यूसा क्या होता है, इनके बारे में बातचीत किया जाएगा। अभी जस्ट हमारे पास आगे पिक्चर भी है, यहाँ पे आप पिक्चर देख रहे हो, ठीक। क्या यहाँ पे आप पिक्चर देख रहे हो, बीएससी क्लास बेटा सुबह चलती है आठ बजे केमिस्ट्री का, ठीक, और रात को सर आपकी टाइम फिक्स नहीं रहता क्या?
बेटा देखो टाइम फिक्स है, ऐसा नहीं टाइम फिक्स नहीं है, लेकिन अगर ना कि हम लोग भी सिस्टम में बधे हुए हैं ना, कभी लाइट कभी कुछ। गांव में पढ़ाने का सबसे बड़ा कह सकते हो नतीजा यही है कि हम लोग अलग-अलग <laughs> टाइम से परेशान रहते हैं, क्या करें, जितना हो पा रहा है उतना कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। अब देखो, ठीक, आगे देखो बेटा, इन्हीं स्ट्रक्चर्स के बारे में बात करना है। मेरे पास इधर मेड्यूसा है और इधर क्या है हमारे पास, पॉलीफॉर्म है। क्या है उधर मेड्यूसा, इधर पॉलीफॉर्म है। तो पॉलिप और मेड्यूसा में क्या अंतर होता है या दोनों कैसे बने होते हैं, हम उनके बारे में पहले देख लेते हैं, फिर उसके बाद थ्योरी, फिर हम लोग स्ट्रक्चर्स के ऊपर काम करेंगे। ठीक, यहाँ पे देखो बेटा, सबसे पहले जब स्टार्ट करते हैं तो कहते हैं क्या है, कहता है the polyp of sessiles with a, ठीक, elongate tubular and cylindrical body. यानी जितने भी हमारे पॉलिप ऑफ फॉर्म होते हैं, क्या होते हैं जो हमारे पॉलिप फॉर्म होते हैं, पॉलिप फॉर्म कैसे होते हैं बेटा, एक लंबी सी ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं। क्लियर नहीं दिख रहा है, अच्छा क्लियर नहीं दिख रहा है। आगे देखो बेटा, मैं आपको पिक्चर ही समझा देता हूं, आप बाकी स्ट्रक्चर्स लिखने वाला लिख लीजिएगा स्क्रीनशॉट करके। ये आप थोड़ा सा बढ़ाइएगा, ठीक है, मैं वैसे कर रहा हूं कोशिश कि आपको दिख जाए। एक मिनट बेटा, चलो ठीक है, बढ़ा दीजिए सर। ब्राइटनेस बेटा मेरे पास सेम है ना, कैमरे की सेटिंग सेम रहती है, उसमें ब्राइटनेस बढ़ा देंगे ना तो गड़बड़ घोटाला हो जाएगा मेरे साथ, ठीक। बट बाकी हम, आ, बाकी काम हम सही कर दिए हैं, जूम कर दिए हैं, इतना आपको दिख जाएगा, ठीक है। आप थोड़ा सा रेजुलेशन बढ़ा लीजिए बेटा, क्लियर हो जाएगा। आप समझना कि पालिप कैसे होता है और मेड्यूसा कैसे होता है, इसके बारे में हम लोग बातचीत करेंगे, ठीक। हमारे पास दो स्ट्रक्चर्स हैं, एक हमारा पॉलीफॉर्म है और दूसरा हमारा मेड्यूसा फॉर्म है। क्या है, एक हमारा पॉलीफॉर्म है और एक हमारा मेड्यूसा फॉर्म है, ठीक। अब देखो जो पॉलीफॉर्म होता है वो कैसा होता है बेटा, सिलेंडरिकल लाइट होता है। कैसे होता है, सिलेंडर, सिलेंड्रिकल होता है। तो बेलनाकार स्ट्रक्चर्स में दिख रहा है, जैसे यहाँ पे लाइन बोल रहा है ना, कैसे होता है, ट्यूबुलर होता है और बेलनाकार सिलेंड्रिकल होता है। तो वही लाइन कह रहा है कि इनकी जो बॉडी होती है वो कैसी होती है, एकदम सिलेंड्रिकल लाइट होती है। उसके बाद ऊपर यहाँ पे क्या मिलते हैं बेटा, टेंटिकल्स पाए जाते हैं। क्या, टेंटिकल्स पाए जाते हैं। और यहाँ पे क्या मैं, एनस और माउथ, क्या एनस और माउथ दोनों एक ही जैसे होते हैं, यानी इसी डायरेक्शन से वाटर करंट अंदर भी जाएगा, क्या वाटर करंट अंदर भी जाएगा और जो वेस्ट मटेरियल होंगे वो बाहर भी निकलेंगे, ठीक है। अब इनका जो ये पतली सी लेयर होती है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, एपिडर्मिस बोलते हैं। और जो एपिडर्मिस होता है वो बना होता है किससे? एक्टोडर्मिस से बना होता है। और एपिडर्मिस और जो गास्ट्रोवैस्कुलर कैविटी होती है उसके अंदर हमारे पास क्या होती है? गास्ट्रोडर्मिस होती है। यानी इनके अंदर दो लेयर होती है, एक बाहर की तरफ जो लेयर होती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? एपिडर्मिस बोलते हैं। और जो अंदर की तरफ लेयर होती है, जो आप ये वाली लेयर देख रहे हो ना, ये क्या है? ये गास्ट्रोडर्मिस है, ठीक है। क्या है? गास्ट्रोडर्मिस लेयर है। जो बाहर का ये रेड वाला लेयर देख रहे हो ये एपिडर्मिस है। जो एपिडर्मिस होता है वो एक्टोडर्मिस से बनता है, और जो गास्ट्रोडर्मिस डर्मिस होता है वो किससे बनकर बनाता है? वो इंडोडर्मिस से बना होता है। और इन्हीं दोनों के बीच यहाँ पे व्हाइट कलर का एक मटेरियल मिल रहा है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? मेसोग्लिया बोलते हैं। ये जिलेटिनियस मटेरियल होता है। कैसे होता है बेटा? जिलेटिनियस मटेरियल होता है जो दोनों को सपोर्ट करता है। क्या करता है? सपोर्ट करता है। और गास्ट्रोडर्मिस के अंदर जो खोखला बेलनाकार एक स्ट्रक्चर्स होता है, सिलेंडर, सिलेंड्रिकल लाइक एक स्ट्रक्चर्स होता है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं? पूरा का पूरा क्या बोलते हैं इसको? गास्ट्रोवैस्कुलर कैविटी बोला जाता है। क्या? गास्ट्रोवैस्कुलर कैविटी का नाम दिया जाता है। ठीक वही काम यहां भी देख रहे हो, यहां पे ये सिलेंड्रिकल लाइक लाइट फॉर्म में है, लेकिन यहाँ पे ये अम्ब्रेला लाइक स्ट्रक्चर्स में। कैसे है? अम्ब्रेला लाइक स्ट्रक्चर्स में है। इनके थ्योरी को आप देखोगे तो कहते हैं क्या है? कहता है the medusa is free swimming tropical with a bell, ठीक, एंड यहाँ पे अम्ब्रेला शेप्ड, क्या कह रहा है? अम्ब्रेला शेप्ड बॉडी, यानी जो हमारे पास मेड्यूसा होगा वो अम्ब्रेला, यानी यहाँ पे बेल घंटी नुमा एक स्ट्रक्चर दिखाई देगा, ये अम्ब्रेला जैसी स्ट्रक्चर्स होती है। यहाँ पे क्या होता है कि मेसोग्लिया की जो नंबर्स होते हैं, या मेसोग्लिया जो होता है वो थोड़ा थिक के साथ होता है, थोड़ा ज्यादा पाया जाता है। आप देखो ये जो आउटर लेयर दिख रहा है ना, ये पूरा पूरा जो लेयर है ये एपिडर्मिस है। क्या है बेटा? एपिडर्मिस है। और जो ये लेयर आप देख रहे हो ये क्या है? ये हमारा है यहाँ पे गास्ट्रोडर्मिस। क्या है? गास्ट्रोडर्मिस है। और इसके बीच में जो पूरा खोखला जगह, ये पूरा खोखला जगह जो पाया जा रहा है यहाँ पे भरा हुआ है मेसोग्लिया। तो मेसोग्लिया जो होता है, ठीक, मेसोग्लिया यहाँ पे ज्यादा नंबर में होता है। क्या? ज्यादा नंबर में होता है, यानी ज्यादा वेटेज के साथ आता है, जबकि इनके अंदर कम वेटेज के साथ आता है। ये चीज आप ध्यान रखिएगा। यदि थ्योरी में देखते हैं, कहते हैं कि इट यहाँ पे convex side usually directed upward, ठीक, and the mouth and located on the tubular projection form the centre of the यहाँ पे कॉन्केव लोअर सरफेस। यानी कहने का बड़ा सिंपल तरीका से है कि हमारे पास जो माउथ होता है वो घंटी के ठीक नीचे की ओर, क्या नीचे की ओर जो यहाँ पे हमारा माउथ देखने के लिए मिलेगा, यानी डाउन साइड में हमारा माउथ और एनस मिलेगा। और यहाँ पे ढेर सारे जो होते हैं वो टेंटिकल्स मिलेंगे। किस लिए? इनके फ्री स्विमिंग के लिए। ये फ्री स्विमिंग करते हैं, ये हाइड्राइड्स होते हैं। कैसे? हाइड्राइड्स होते हैं। ये हमारे फ्री स्विमिंग करते हैं, जबकि ये किसी बेस मेम्ब्रेन से चिपक कर, ध्यान देना, किसी बेस मेम्ब्रेन से चिपक कर ये सही तरीके से क्या रहते हैं, एक जगह स्थिर होते हैं।
सर ए सिलोमेट्स पढ़ा देंगे, पढ़ाएंगे सर? हाँ ए सिलोमेट पढ़ा देंगे, अ, दोनों वीडियो में दे दूंगा चांदनी, ए सिलोमेट भी दे दूंगा और सिलोसिलोमेट और जो ट्रू सिलोमेट्स हैं उनके बारे में भी बात किया जा कर दूंगा, पूरा क्लियर हो जाएगा। सिलोम के बारे में एक वीडियो मैंने बनाया था बट मैं आपको दे दूंगा, ठीक ठीक है चांदनी, बोलते रहो थोड़ा सा। तुम लोग सो गए क्या जी? तुम लोग हमको बोलते हो कि आ, आप सर पढ़ाइए, अपने सब सो जाएंगे, पता ही नहीं चलेगा कि सब फोन रख के देख भी रहे हैं कि सो गए। कहाँ गए सर जी? स्क्रीन ज्यादा जूम हो गया है, लाइटर कट गया। अच्छा हाँ सर क्लियर है, स्क्रीन ज्यादा जूम हो गया है, ठीक। अच्छा स्क्रीन जूम हो गया बेटा, तो मैं इसको, अ, कम कर दूंगा, ठीक। बीएससी का एग्जाम SEMESTER वाइज होगा, हाँ बीएससी का एग्जाम SEMESTER वाइज ही होगा, ठीक है बेटा। तो आप इन चीजों को ध्यान दीजिएगा, ये पूरा जो टॉपिक था वो सेम टॉपिक यहाँ पे बोल रहा है, आप इसको पढ़ोगे पूरा हमारा क्लियर हो जाएगा कि टेंटिकल्स कहाँ होते हैं, अप टू डाउन कहाँ होते हैं। तो आप लोगों ने यहाँ देखो, पा-, यहाँ पे POLYMORPHISM का इतना पूरा कैरेक्टर याद रखना। यदि यहाँ पे दो क्वेश्चंस आते हैं, ठीक, एक क्वेश्चन आते हैं पांच नंबर में, कितने बेटा, एक क्वेश्चन आते हैं आपको पांच नंबर में, और यदि पांच नंबर में आएगा ये पूरा लिखना, उसके बाद ये लिख देना, ठीक। तो पांच नंबर आपका यहां से क्लियर हो जाएगा, ठीक है, पांच मार्क्स यहां से आपको मिल जाएंगे। और लास्ट में ये जाते जाते फिगर को ड्रॉ कर देना, क्या फिगर को ड्रॉ कर देना। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के लिए है सर, हाँ बेटा एकदम है, है पेपर में हमारे। पॉलिप भी फ्री स्विमिंग करता है बेटा, देखो पॉलिप भी फ्री स्विमिंग करता है, ठीक बेटा, लेकिन ज्यादातर कंडीशन में पॉलिप जो होता है वो फ्री स्विमिंग नहीं करता है। मतलब मोर टाइम देखा जाए तो जो हमारा, अ, पॉलिप होता है वो फ्री स्विमिंग ज्यादा नहीं करता, खासकर मेड्यूसा एक्टिवली फ्री स्विमिंग करता है। क्या होता है, मेड्यूसा एक्टिवली फ्री स्विमिंग करता है, ठीक। चांदनी ध्यान देना, पॉलिप भी फ्री स्विमिंग करता है लेकिन वो एक्टिवली नहीं होता, ठीक है। लेकिन जो मेड्यूसा होता है वो एक्टिवली, यानी जब कंपेयर करोगे तो ऐसा बोल दिया जाता है कि जो पॉलिप होता है वो, अ, फ्री स्विमिंग में उतना इंटरेस्टिंग नहीं होता, जबकि जो मेड्यूसा होता है वो ज्यादा एक्टिव होता है फ्री स्विमिंग करने में, ठीक है। ये चीज आप ध्यान देना। तो आप ये फिगर बना दोगे तो आपका ये देखो यहां से लिखोगे बेटा, उसके बाद ये लिख देना, फिर उसके बाद हमारा ये फिगर हो जाएगा, तुम्हारा पांच नंबर वाला क्लास कंप्लीट हो जाएगा। अब बात करते हैं दस नंबर के क्लास में, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट भी लास्ट में चिपका देना उनको गुरुजी को, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा आपके लिए, ठीक। क्या करेंगे यहाँ पे हम बात करेंगे इंपॉर्टेंस ऑफ POLYMORPHISM, ठीक। क्या इंपॉर्टेंस ऑफ POLYMORPHISM की बात करें तो जब इंपॉर्टेंट ऑफ POLYMORPHISM की बात करते हैं तो देखो क्या कहता है, कहता है कि जो बहुरूपता अनिवार्य रूप से जो श्रम विभाजन की घटना है, यानी जो हमारा लेबर पॉइंट्स होते हैं, क्या होते हैं, जो हमारे लेबर डिवीजन ऑफ जो लेबर होता है, क्या डिवीजन ऑफ जो लेबर होता है, उनको कहीं ना कहीं डिवाइड करने के लिए काम करता है। यानी कह सकते हो कि POLYMORPHISM इज एसेंशियली, ठीक, a, a phenomenon of division of labour, यानी श्रम विभाजन, यानी अलग-अलग कार्य करने के क्षमता के आधार पे, क्या अलग-अलग काम करने के क्षमता के आधार पे जो हमारा ऑर्गेनिज्म होता है वो अलग-अलग टाइप्स के कौन ज्यादा डेवलप होता है बेटा, जो हमारा ये, अ, क्या कहते हैं, अ, मेड्यूसा होता है वो ज्यादा डेवलप होता है पॉलिप से, ठीक है, क्योंकि उसके अंदर वाटर कैनाल सिस्टम काफी ज्यादा डेवलप ही होता है, ठीक, ये चीज ध्यान देना। यहाँ पे क्या होगा, हमारे पास की जो POLYMORPHISM के अंदर जो लेबर डिवीजन होता है, श्रम विभाजन होता है, श्रम विभाजन के बेसिस पे देखा जाए तो यहाँ पे काफी जरूरी होता है हमारे पास क्या, यहाँ पे POLYMORPHISM कहता है कि डिफरेंट फंक्शन आर, यानी अलग-अलग एक ही ऑर्गेनिज्म जब अलग-अलग फंक्शंस करता है तो वो ज्यादा, ध्यान देना, जब एक ही ऑर्गेनिज्म अलग-अलग रूपों में फंक्शन करने के लिए भी कहीं ना कहीं POLYMORPHISM काफी ज्यादा जरूरी हो जाता है। क्या काफी ज्यादा जरूरी हो जाता है, यानी एक ही व्यक्ति या अलग-अलग व्यक्ति एक काम करे तो मतलब एक सिंगल सिंगल काम करे तब की बात करेंगे, या एक ही व्यक्ति अलग-अलग स्ट्रक्चर्स में अलग-अलग काम करे तब जाके ऐसे लोगों के बारे में हम लोग बात करते हैं, ठीक। तो अब यहाँ पे होता क्या है बेटा कि कहता है यहाँ पे, अच्छा तीसरा कह रहा है कि पॉलिप और यहाँ पे consider the feeding production and the asexual reproduction, ठीक। अच्छा देखो, यानी कहने का मतलब क्या होता है कि जो पॉलीफॉर्म होता है वो क्या करता है बेटा, पॉलीफॉर्म फीडिंग करता है, यहाँ पे प्रोजेक्शन करने का काम करता है, और ये क्या करता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है। क्या करता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है। लेकिन जो मेड्यूसा होता है, क्या जो मेड्यूसी होती है वो क्या करती है बेटा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करती है। कैसे करती है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। ये मोस्ट पॉइंट है, बढ़िया वाला पॉइंट है, नहीं इसको नोट जरूर करना, इसको आप लोग याद भी कर लेना कि जो हमारा पॉलीफॉर्म होता है उसमें केवल खाने पीने का काम होगा, और वो भी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है क्योंकि कम डेवलप होता है। क्या कम डेवलप होने के वजह से वो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है, जबकि जो हमारा मेड्यूसा होता है उसके अंदर क्या होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, क्योंकि उसके डेवलपमेंट थोड़े ज्यादा होते हैं, ठीक है। ये क्लियर हो जाएगा बेटा, ये क्लियर हो जाएगा सबको। ये सुनो, ये पॉइंट बहुत छोटे-छोटे हैं, ये पॉइंट बड़े छोटे-छोटे, मैं इसको सेकेंड वाले में कोई ज्यादा कुछ है नहीं कि जो हमारे, आ, डिफरेंट फंक्शन आर असाइन, ठीक, क्या assign to different, uh, different individually rather than to The part of organ of individual. इनके कहने का मतलब सिंपल सिंपल तरीके से था, ओके, इनके कहने का मतलब सिंपल तरीके से था कि अलग-अलग व्यक्तियों में अलग-अलग जो पर्सन्स होते हैं, क्या अलग-अलग जो पर्सन्स होते हैं वो अलग-अलग कार्य सौंपे जाते हैं, न कि एक व्यक्ति के अलग-अलग अंगों को, ठीक है। ये चीज भी जरूरी है। जैसे क्या हो कि अलग-अलग व्यक्ति अलग-अलग काम करेंगे ज्यादा जरूरी होगा, लेकिन अब यहाँ पे क्या है कि एक ही ऑर्गेनिज्म अलग-अलग फंक्शंस में अलग-अलग काम कर रहा है, जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कुछ पार्ट उसके एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर रहे हैं, फीडिंग कर रहे हैं, लेकिन कुछ पार्ट उसके क्या कर रहे हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर रहे हैं। ये चीज आप ध्यान रखिएगा, ठीक। अब देखो बेटा, ये पांच नंबर का भाई बहन जो भी पांच नंबर का आपका ये पूरा टॉपिक निकल जाता है। क्या पांच नंबर का ये पूरा टॉपिक आपका निकल जाता है। अब दूसरी चीज होती है कि पैटर्न, ध्यान देना, दो चीजें पेपर में अभी हमने सिलेबस देखा था, अभी जब पढ़ाने से पहले मैं सिलेबस देख रहा था, सिलेबस में दो चीजें डिसाइड नहीं किया है, केवल यहाँ पे POLYMORPHISM के बारे में बात किया है। किसके बारे में? POLYMORPHISM के बारे में बातचीत किया गया है, लेकिन POLYMORPHISM के पैटर्न के बारे में बात नहीं किया गया है। किसके बारे में? पैटर्न के बारे में। पैटर्न पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है, या पढ़ाना है कि नहीं पढ़ाना है, इसके बारे में कोई बातचीत नहीं करी है। तो अब देखो हमारे पास अगली जो हेडिंग होती है, बड़ी वाली हेडिंग जो घंटों दो घंटों चलती है, वो होती है क्या? पैटर्न ऑफ POLYMORPHISM, ठीक है। क्या? पैटर्न ऑफ POLYMORPHISM के बारे में बात करते हैं। तो देखो जो पैटर्न ऑफ POLYMORPHISM की बात करते हैं तो कहता है कि the degree of POLYMORPHISM varies greatly in the different order of the class Hydrozoa. यानी हमारे पास क्या होते हैं कि जो हाइड्रोजोआ के क्लास होते हैं, क्या होते हैं, जो हाइड्रोजोआ के क्लास होते हैं, हाइड्रोजोआ के क्लास के अंदर जो डिफरेंट डिफरेंट ऑर्डर होते हैं, क्या होते हैं, जो डिफरेंट डिफरेंट ऑर्डर होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट ऑर्डर में अलग अलग टाइप के, क्या अलग अलग टाइप के यहाँ पे मेरे को POLYMORPHISM देखने के लिए मिल जाएगा, बहुरूपता देखने के लिए मिल जाएगा। तो कहो तो मैं पढ़ाऊं, नहीं तो छोड़ दूं, आपको पीपीटी मैं दे दूंगा, आप एक बार अपने से पढ़ लोगे तो आपको फायदा हो जाएगा, ठीक। लेकिन पेपर पॉइंट से देखा जाता है तो POLYMORPHISM है इंपॉर्टेंट, लेकिन पांच नंबर में पूछता है, दस नंबर में या पंद्रह नंबर में कभी ये पेपर में नहीं आया है अभी तक मेरे हिसाब से। यदि आया होगा मैं पेपर देख लूंगा फिर से एक बार, यदि आया होगा तो उसके रिकॉर्डेड क्लास एप्लीकेशंस के ऊपर आपको दे दिए जाएंगे, ठीक है। ये चीज आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। चांदनी, आंचल, ख्याति, जितने बच्चे देख रहे हैं, मैं उनसे कहना चाहूंगा कि पांच नंबर में यदि आएगा बेटा या बहन जो भी, तो आप लोग क्या करिएगा कि जितना मैंने अभी पढ़ाया है पैटर्न को छोड़ के, क्या पैटर्न को छोड़ के जितना मैंने पढ़ाया है वो आप पांच नंबर में उसको दे दीजिएगा, बड़ा आराम से, इंडिविजुअली तरीके से बड़ा आराम से दीजिएगा, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आपको पंद्रह नंबर के लिए क्वेश्चन कभी आता है तब जाके हमें पैटर्न के बारे में ध्यान देना होता है कि आखिरकार जो हाइड्रोजोआ COELENTERATA फाइलम के अंदर जो हाइड्रोजोआ क्लास है उसके अंदर जो डिफरेंट डिफरेंट हमारे क्या हैं, डिफरेंट डिफरेंट जो हमारे फाइलम हैं, सॉरी ऑर्डर हैं, ऑर्डर में अलग अलग वेरियस टाइप के क्या हो रहे हैं, पैटर्न हो रहे हैं। तो ये वेरियस टाइप के पैटर्न क्या हैं, इनके बारे में जब बातचीत करना पड़ेगा तो हम पंद्रह नंबर के अंदर करेंगे। जैसे यहाँ पे हाइड्रोजोइया के बारे में बात करा है, हाइड्राइडा के बारे में, क्या हाइड्राइडा के बारे में बात करेंगे तो हाइड्राइडा का नेचर अलग है, मैं बता रहा हूं आपको। उसके बाद हाइड्राइडा का कुछ ऐसा नेचर बनता है, इसमें हमारा ये पॉलीफॉर्म, मतलब ये हमारा पॉलीफॉर्म है, ये मेडूसा फॉर्म है, ठीक है। अब दूसरा हमारे पास क्या है, दूसरा हमारे पास ये पूरी उसकी इंट्रोडक्शन हिस्ट्री है, क्या है, इंट्रोडक्टिव हिस्ट्री है। फिर ये भी उनके आ, कुछ मेन पॉइंट्स हैं जिसको आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। अब दूसरे फॉर्म में हम अलग चलते हैं तो हमारे पास क्या मिलेंगे, यहाँ पे हमारे पास दे इंक्लूड्स, ये सारे कैरेक्टर कहीं ना कहीं इंक्लूड्स होंगे उनके बॉडी के अंदर, ठीक है। अब देखो जब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास क्या मिलता है, सेकेंड ऑर्डर जो हमारे पास होता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पे, हम लोग यहाँ पे, हाँ यहाँ पे हम लोग बोलते हैं सिप्नो, क्या बोलते हैं, सिप्नोफोरा। जो हमारे पास ऑर्डर सिप्नोफोरा है, ऑर्डर सिप्नोफोरा के अंदर अलग टाइप का यहाँ पे मॉर्फिज्म मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे मॉडिफिकेशन ऑफ पॉलिप जो होता है वो मॉडिफाई करता है, कैसे करता है इनके बारे में बातचीत किया जाएगा। फिर उसके बाद थोड़ा आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो ये हमारा पॉलीफॉर्म है, क्या है, ये हमारा POLYMORPHISM फॉर्म है, ठीक, इनके बारे में बातचीत करेंगे। फिर उसके बाद हम लोग देखेंगे क्या हमारे पास गास्ट्रो, यहाँ पे गास्ट्रोजॉइड क्या कहलाते हैं, कैसे, ये पूरा जो स्ट्रक्चर देखे थे गास्ट्रोजॉइड का ही था। फिर उसके बाद यहाँ पे मॉडिफिकेशन ऑफ मेडूसा के बारे में बात करेंगे कि आखिरकार जो मेडूसा होता है उसका मॉडिफिकेशन कैसे होता है, ठीक, उनके बारे में थोड़ा बातचीत किया जाएगा। फिर उसके बाद ये पूरा उसका टर्मिनोलॉजी आएगा, क्या आएगा पूरा उसको, सर टेक्सकोलॉजी के बारे में कोई नोट्स होगा तो दे दीजिएगा, ओके चांदनी, ठीक। तो ये पूरा बात करेंगे। फिर उसके बाद ये चलेगा थोड़ा देर, फिर उसके बाद ये पूरा कैटेगरी चलेगा, ठीक। ये पूरे उसके टाइप्स हैं, क्या हैं, ये पूरे टाइप्स से खत्म हो जाएंगे। मतलब यहाँ पे टू टाइप्स के, क्या ध्यान देना मेरी बात, मैं आपको समझा दे रहा हूं थोड़ा सा। यहाँ पे पैटर्न आप जब POLYMORPHISM पढ़ेंगे तो आपको टू कैटेगरी का, क्या दो कैटेगरी अलग अलग क्या मिलेगा, स्ट्रक्चर्स मिलेंगे, ठीक है। उनके बारे में मेरे को पढ़ाया जाता है। तो आप लोग एप्लीकेशन वाले जो बच्चे हैं, ठीक है, अच्छा ख्याति ये बताओ बेटा कि पूरा पूछा है कि कितने नंबर में पूछा है, प्रीवियस ईयर में पूछा है, हाँ ये मेरे को पता है कि पूछा है, ये मैं भी जानता हूं, लेकिन ये बताओ कि पांच नंबर में पूछा है कि पंद्रह नंबर में पूछा है?
अच्छा 500 वर्ड मतलब 10 नंबर में, ख्याति 10 नंबर में पूछा है। नंबर कितना था, 10 नंबर? हाँ सर, अच्छा मतलब 10 नंबर में पूछेगा तब जाके मेरे को तो ये भी पढ़ना पड़ेगा, क्या करना है, पैटर्न भी पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, ये चीज ध्यान देना, तब मेरे को पढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी क्या करो तुम लोग सारे बच्चे क्या करो, ये स्क्रीनशॉट ले लो, जो यहाँ के बच्चे वो स्क्रीनशॉट ले ले, जो ऐप वाले बच्चे हैं, क्या है, जो ऐप वाले बच्चे हैं उनके लिए हम लोग क्या करेंगे, अलग से वीडियो रिकॉर्ड कर दे रहे हैं, ठीक है। मैं अलग से वीडियो रिकॉर्ड करके एप्लीकेशन में दे दे रहा हूं, आप वहां पे ज्वाइन हो जाए, मतलब इसको देख लीजिएगा, ठीक है। क्योंकि मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करूंगा बेटा तो लगभग लगभग अभी 15 पेज हैं, ठीक, मेरे को घंटों लगेगा एक्सप्लेन करने में, ठीक। Origin and type of polymorphism पूछा है, ठीक है सर, ओके ओके, ठीक है ठीक है, हो जाएगा। पैटर्न पढ़ा देंगे तो ओरिजिन के बारे में पता चल जाएगा, ठीक, मॉडिफिकेशन पढ़ा देंगे तो क्लियर हो जाएगा, ठीक। तो आप बेटा इतना ही रहने दीजिए, ठीक। मैं एप्लीकेशन पे ये पूरा जो पॉइंट्स है मैं इसको क्लियर करा दूंगा, आपको मिल जाएगा, ठीक है। सुबह सारे बच्चे 7 बजे मिलेंगे, सुबह सारे बच्चे 7 बजे मिलेंगे, ठीक। हमारा टॉपिक है और क्या है टॉपिक, डाइजेशन, हाँ टाइप ऑफ डाइजेस्ट, डाइजेशन, क्या type of digestion and absorption, ठीक। फिजियोलॉजी का सेकेंड क्लास है, ठीक। चला जाए तो कल या पढ़ लीजिएगा, ठीक। एप्लीकेशन के अंदर मैं वीडियो रिकॉर्ड कर दूंगा, कल संडे है, कल घर पे ही रहना है, तो मैं वीडियो रिकॉर्ड करके आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक। चला जाए, कोई प्रॉब्लम किसी को, किसी को कोई प्रॉब्लम बेटा, ख्याति या फिर चांदनी? हाँ M.Sc के लिए है सर, M.Sc के लिए ही ये टॉपिक है, ठीक है। आप इसको करना होगा तो स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा, वैसे नोट्स की जरूरत हमारे एप्लीकेशन के बच्चों की होती है, ठीक, हम उनके बारे में उनको दे दिया जाएगा सही से।